सस्क्राइब करें होमेट के राप्टिंग को और नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें हेलो फ्रेंड्स होमेट के राप्टिंग में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपको मोनीटर कबर बनाना बताऊँगी क्रोसिया से कैसे बनाते हैं यह मैंने 6 कलर की उनली है और यह मैंने 6 नंबर का क्रो से लिया है सबसे पहले मैं यलो कलर लेती हूं इस तरह से मैं रिंग बनाती हूं यलो कलर से देखिए और अब मैं 3 की चैन लोगी इसमें रिंग में 1,2 और यह 3 यह मैंने 3 की चैन ले लिए 3 की चैन लेने के बाद हम मैं डबल क्रोशिया लोगी और इस तरह से मैं इसको पूरा बूलूँगी डबल क्रोशिया को पूरा बूल्ली ध मीशन लिए देखिये। को पूरा पुर लोगी डबल क्रोशिया लेकर देखिये इस तरह से मैं ॡबल नहींते इक बार में में ही बुलने है ऒबल क्रोशिया को शर्ड धो शर्ड शर्ड एके जिन try 17 तरह से बना रही हुग इन उर में है फ्लॉबर बना रही हूँ फिर में टूकी चेन और फिल्स में ये दवन को रोशिया पूरा बना सब्सक्टा अबिल टूरीожन सब्सक्रा बना झाल कि देखिए मैं इसको जोड़ दिए इस तरह से कि मैंने इसको जोड़ दिया इस रिंग को इस रिंग में मैंने एट डबल क्रोशे डाले हैं इस में वाइट कलर क्यों लगाऊंगी देखिए मैंने इस तरह से रिंग में एट डबल क्रोशे डाल दिये हैं अब मैं इस में वाइट कलर क्यों लगाऊंगी सबसे पहले मैं थ्री की चेल लोगी वन टू थ्री थ्री की चेल लेने के बाद मैं डबल क्रोशे बनूंगी अब टोटल हो गये फाइव किरोश्या अब इस तरह से जोड़ना है इस तरह से देखिए यह मैं फ्लॉवर बना रही हूं तो यह मैं थिरी की चेन लोगी देखिए और फिर इसमें फाइब डवल क्रोशे डालूगी अगले में यह फॉर और यह फाइब यह मैंने फाइब डवल क्रोशे डाल दिये हैं अब क्रोशे को निकाल के इदा से जो चेन है लास्ट वाली चेन में डालना है इसमें इस तरह से यह लेकर इदर को बुरना है इस तरह से और फिर थिरी की चेन लेनी वन टू थिरी देखिए फ्लॉवर बनता हुआ रहा है फिर फाइब डवल क्रोशे लेनी है देखिए यह मैंने फाइब डवल क्रोशिया डाल दिये हैं मैं इसमें देखिए इसमें डालकर इस तरह से यह इसको निकालते हैं फिर थिरी की चेन अब इसी तरह से ही डालना है वन टू थिरी फूर और यह फाइब देखिए मैं इसमें फाइब डवल क्रोशे डालते हैं फिर इदर से इसको निकाला इदर से डाला इसको ऐसे दिकालते हैं फिरी की जिक प्यालते हैं जो इाले दोबे कर दो दो से लड़ें जो दो भाजर तो जो भाजर कर दो फो दो जो पु़िए दो से भी को दो दो जो है कर दो भाद कर दो दो तो बहां हुआ है कि मैंने फिरी फाइबल कि रोश्य डाल दी है और फिरी तर को निकाल कर इसमें को जोड़ना इस तरह से निकालना है और फिरी की चेयन अब यहां पर जोड़ देना है इसको अब इस नागे को कट कर देते हैं इस तरह से अगया है अब इसमें मैं गिरीन कलर लगाती हूं सबसे पहले मैं यह थिरी की चेन बनाऊंगी कि मैं यह थिरी की चेन बनानी है थिरी की चेन बनानी के बाद डबल क्रोशे डालूंगी मैं अगले में शिक्स डबल क्रोशे डालूंगी तो और यह थिरी तो की चेन लोंगी तो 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 जाएंगे यह थिक्स डबल क्रोशिया डालूंगी अगले में शिक्स डबल क्रोशे डाल दिये हैं अब मैं फिर बन की चेन लोंगी और फिर मैं थ्री डबल क्रोशे डालूंगी तो और यह थिरी डबल क्रोशे डाल दिये हैं फिर बन की चेन होंगी और फिर मैं शिक्स डबल क्रोशे डालूंगी और यह थिरी डबल क्रोशे डाल दिये हैं अब फिर मैं बन की चेन लोंगी और फिर मैं यह थिरी डबल क्रोशे डालूंगी और यह थिर बन की चेन होंगी और फिर मैं शिक्स डबल क्रोशे डालूंगी कि अबल कर दोजे विर क्रोशे हो नुए यह मैंने फिर 6 डबल क्रोशे डालती है मैं पंचे लोंगी और फिर मैं 3 डबल क्रोशे डालोंगी पिर मैं 6 डबल क्रोशे डालोंगी ट्री डबल क्रोशे फिर 2 की चेन फिर 3 डबल क्रोशे व्ट मैं तो ट्रव जाहिए एंट सिक्सटावल क्रोशिय आई जोड देती है इस तरह से जोड देती है इस तरह से इस तरह से ये फ्लॉवर बनता हुआ रहा है यहां मैंने फोर मैंने शिक्स डबल क्रोशिय डाले है और फोरी मैंने थे डबल क्रोशिय अब इसमें मैं यह पिंक कलर क्यों लगाती हूं देखिए यह वाली कि मैं ही लिए हमें सब से पहले में दिनने तरहाभ यह के असथिंद रहुत ह हो uczu इसमें की आप यह कि पादा़ी है यह के पिर यह तोब्रोश्य पेण यह दय Başka कि कि तरह ब्रॉद करोशियर है टीचाल गाले मैं 5 दल्ब क्रोशिय डालाओ कि जो कि हुआ पैसे कि अस्दों कि अपिए अच्छ कैसे और फिर अगे में थेखिटेशन दाल जाओ और फिर आगे में थ्रीय क्रुछीर डालूँ है लान कि यह ठीर फिर बंजेंग और फिर इसमें मैं सिक्स डबल क्रोशिय डालूगे वहीं टेखिए यहां पर मैं अनुंट कि फिर टूटी चेन और फिर यह ठीर डबल क्रोशिय तोटल हो जाएंगे यह फिर डबल क्रोशिय इस तरह से फिर बंचेन और फिर थ्री डबल ग्रोशिया इस तरह से इसके हर बनता हुआ रहा है फिर बंचेन और फिर थ्री डबल ग्रोशिया देखिए अब मैं इधर यह नहीं बनाओंगी इधर से ही वापस बुरूँगी इधर को अब मैं फिर फोर की चैनल लोगी वाण टू थ्री और यह फोर फोर की चैनल लेने के बाद फिर मैं यह थ्री डबल क्रोशिया बुरूँगी फिर डबल करो शी हे हुआकी लुरूपी लें लेखिए ले लेखिएर जेखिए यहां पर मैं बीच में 6 डबल क्रोशिया डारूंगी त्री डबल क्रोशिया फिर टू की चेन और फिर त्री डबल क्रोशिया टोटल हो जाएंगे ये 6 डबल क्रोशिया त्री डबल क्रोशिया डाले में 6 डबल क्रोशिया डाले में 3 डबल क्रोशिया डालोगी त्री डबल क्रोशिया डालोगी त्री डबल क्रोशिया डाले में 3 डबल क्रोशिया डालोगी मैंक पूप सुनने का लाकंब के लैम। पर कि तरिबी नार नार राकंपया के लाषी द अार राकंप अमी में है यहां पर देखिए इस तरह से इस तरह से यह फ्लाबर बनता हुआ आ रहा है यह फ्लाबर तो मैंने बीच में बना दिया है अब इसके चार तरफ में यह स्क्वेर बना रही हूं देखिए आप इसमें मैं यह लाइट पिंग कलर लगाती हूं इधर से लगाती हूं जा दूसरी साइड से इस तरह से सबसे पहले मैं यह थिरी की चेल लूँगी वन तू और यह थी फिर मैं इसमें ही डबल क्रोश्य डालूँगी इख देखि- मैन यह टूक्र दमूचे डाल दिये हैं स्वोल्थरी टीचेल बनानी के बार कि अपना बटलोंगी तब अब फिर किनकि ह अतला दे दग्रूश्य रावर दै दढलंगी कर दो कर दो कर दो 24 ठच conception कर दो अपिक इससे ऍपना विर्वा यहां तो में यह कि डालों में भीशच में यहां तक बुरूँगी हम मैं इसको देखिए मैं इसमें यह लास्ट में त्री डबल करोश्य डालती है अब मैं फिर इसमें फोर की चेन बनाऊंगी यहां तक मैं इसी तरह से बनाऊंगी जैसे मैंने यह लाइन बनाई है पहली लाइन बनाई है वैसी ही मैं यह बारी बनाऊंगी यहां तक लास्ट तक इसी तरह से यह लेकर ठीर डबल करोश्य डालनेगें है यह फार ए बनाई दिंसरे की उ बनाई आनेहेτα्सक lassi से श्ली नाते में श्परवय करोशिय डालें ति के संगल डबल कुरोशिय डालें अब में इसको लिकट कर देती हूँ उनको इस तरह से इस पेर बन रहा है फुरावार की चाना तरह हूँ अब इसमें ये इस कलर की उन लगाती हूँ यालो कलर की दे पूम स्कशिष होगाज़र कर देज़िदें है और यहां से रहा हूँ आख हैंचो इसमे कहल हूँ अब प्रीन धःताराय पर आप कर ढूब में तर्भ पूम है,ंध यलो कलर की मिल पूर में यहां से लगाती हूँ, हहां से सटार्ट करता थे को लगाना इसको कि सबसे पहले में थिरी की चेर बनाती हूँ 1613 में डबल क्रोश्य दाना कि अडिया है ने टूडबल क्रोश्य डाने है ऑफिर बनाचेर होंगी और फिर डबल क्रोश्य डानों कि इस तरह से बना दिए अब यहां तक में यह डबल क्रोशिय ही डालोंगी त्री डबल क्रोशिय कि अबल कि अबल दिएक दूए ही बडते हुईंने तरह साँॉहएणेसे वबल प्रह biology कहा हुई पुम कहा है। कर दो कि अब इतना यह यहां से लेकर यहां बना लिया है अब यहां पोने पर मैं यहां पर शिक्स डबर क्रोश्य डालू मी अब यहां पर शिक्स डबर क्रोश्य डाल दिये हैं अब फिर बन चैन और फिर इसमें डागूगी में अब इतना तरोश्य डागूगी में अब यहां पर डालूगी में अब यहां पर डालोगी अब गया है कि अपते हैं कि अपते हैं, आपते हैं अब यहां पर मैं 6 डबल क्रोशे डालूंगी 1 चेल और ही 6 डबल क्रोशे बालूंगी कि अवरल जुमि धुआ ए्याग मेरा झाली सर नहा हुम कि अम्हार अडिल हैंर शुषampa नहा हुम 39 हम बफित टूकी चेल होंगी और इसमें कुछे मैंने इतरी डबल क्रोशे डाली है इसमें को जोड़ता हो इस तरह से देखिया है यहां पर यहां पर इधर भी और इधर भी और बाकी जगह है तरी तरी डबल क्रोशे हैं देखिये स्क्वेर बन रहा है अब मैं इस तरह से इस वागे को बनाती हूं थागे को देखिये और फिर हम मैं थिरी की चेल लोंगी देखिये और फिर टू डबल क्रोशे डालोंगी इस तरह से देखिये यह मैंने पहले लाइन अब यलो करण से बना दी है अब दूसरी भी ऐसी ही बनेगी यहां पोनों पर चारों पर शिक्स डबल क्रोश्या पढ़ेंगे और बाकी इसी तरह से ही बनाई जाएगी जैसे मैंने यह नीचे की बनाई है बन चेन और फिर थिरी डबल क्रोश्या देखिये मैंने इस तरह से देखिये बना लिया है जाओ वजरेगी तरह सी एक स्वेट कघट कर दो होोः। मैं तरह सकत्ट्ट्ट सकत्ट्ट्टरा बडेसे शDDलाइबड़ोग्फ़ोग्याओ गएँा, अपुड़, जादेसेसे ृसरी । कि यवव़बोग Questo तरह सॉही है पॉने पर मैंने 6 डबल गुरू से डाल दी है, अब मैं इसको जोमती हूँ, बन चैन लेकर अभी फ्लॉवर मैंने कम्प्रीट कर लिया है अब समस्था जोड़ती हूँ, देखें से जोड़ती हूँ, सबसे बहुत है जोड़ने, अब मैं जोड़ने हैं, मैं जोड़ रही हूँ, फ्लॉबर, इसक्वेर, देखें दोनों को इस तरह से मिलाया और करोसिया को डालकर सिंगल क्रोशे लेकर जोड़ा ना है कि इस तरह से ये सिंगल क्रोशे लेकर बुना इस तरह से दोनों को ओपर नीचा रहे देखिए सिंगल क्रोश अलेती हुए मैं इस तरह से हीस तरह से में निकाला और डेते हुए । कर दो कर दो देखिए इस तरह से यह जुरता हुआ आएगा सिंगल क्रोश्या ही लेना है दोनों को बराबर रखके जोड़ना है देखिए जोड़ना बहुती इसी है सारे फ्लावरों को इसी तरह से ही जोड़ना है सारे जोड़ना है प्लावरों कावर's का रालना देखिए एजी से जुगणा है ये देखिए हमें सीधी तरफ से आपको दिखाती हूँ देखिए फ्रेशिंग के साथ ये जुड़ा है अब यहां तक मैं इसी तरह से ही जोड़ूंगी अब मैंने इनको दोनों को जोड़ दिया है इस तरह से ही आगए है अब मैं फिर इन दोनों को जोड़ूंगी दोनों को भी मैं ऐसी ही जोड़ूंगी जैसे मैं बने यहां से जोड़ना है यहां से बहें ग्राइब गोहूं कि अब हमा zwe Victoria कर दो कर दो चार लो एवागर संवाराओ जड़ए अज़ बढ दो नहां जए सोरगा कर दोज़ दोड़ों अझादा हैं तो कि अज़ा झाया यशा अखो हैं झाल के लुड़े गाए जे घाद हैं देखिए अब मैंने ये चारो फ्लॉबरों को जोड़ दिया है मैंने 20 फ्लॉबर बनाये है 20 फ्लॉबरों को इस तरह से ही जोड़ा है जैसे मैंने चारो फ्लॉबरों के जोड़ए और और फाके फ्लॉबर फ्लॉबर जोड़ा है कि दर साइड में इस तरह से बाकी फ्लोवर मैंने जोड़ दिए है अमें इनको जोड़ूंगी देखिए यहां से देखिए मैं इसको इस तरह से जोड़ती हूँ यहां से कि देखिए मैंने यह जोड़ दिया है अधर को अधर से जोड़ूंगी कि देखिए मैं से जोड़की अधर दिए कि देखिए जोड़ूंगी कि देखिए जोड़की अधर दोलोगी देखिए bet। देखिए अब मैंने यह सारी फ्लॉब पर चोड़ दिये हैं इस तरह से आ गया है यह अब मैं इसका बॉर्डर बनाती हूँ चावल करब से देखिए यहां से बॉर्डर में ग्रीन कलर से बनाती हूँ ग्रीन कलर की उन से सबसे पहले में थ्रीकी चेन बनाओंगी वन टू थ्रीकी चेन बनाने के बार डवल क्रोशे डालूँगी अब फिर में फाइब डवल क्रोशे डालने के बाद थ्रीकी चेन बनाओंगी देखिए इस तरह से बुलूँगी और फिर इसमें फोर डवल क्रोशे डालूँगी यह फोर डवल क्रोशे देखिए इसमें मैंने नाइन डवल क्रोशे डाल दिये हैं फिर में बन चेल लूँगी बन चेल लेने के बाद इसमें यह सिंगल क्रोशे डालूँगी और फिर बन चेल लूँगी और फिर अगले में नाइन डवल क्रोशे डालूँगी फिर बन चेल लूँगी फिर बन चेल लूँगी इस तरह से मैंने यह सिंगल क्रोशे पुल ली फिर फो डवल क्रोशे पिर बन चेल लूँगी पिर बन चेल लूँगी पिर बन चेल लूँगी गुला इस रसे पिर बन चेल लूँगी पिर बन चेल लूँगी एो पुझ देजर एऊजें देखनाओ। कि इसी तरह से ये पूरा बोडर बनाना है इसको छोड़ कर डालना है इसमें अब इसको छोड़ दूमी में फिरस में डालना है इसी तरह से ये डालते हुए चले जाएंगे और बोडर कम्प्लीट हो जाएगा देखिए अब मैं इसमें जोड़ती हूँ ये जो मैंने फिरीगी चैन मनाई थी इसमें डाल पर इसको जोड़ना है इस तरह से देखिए मैंने इसको जोड़ दिया है अब ये बोडर कम्प्लीट हो गया है और ये मोनीटर कवर भी कम्प्लीट हो गया है दिखिए अब ये बनकर कवर बहुती सुन्दर लग रहा है अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई तो आप इसे लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब करें थैंक्यू